नमस्कार दोस्तों, आज मैं बात करूँगा DRDO के नोटिफिकेशन जो आया हुआ, उसकी कम्प्रीट जानकारी है, तो आएए वीडियो को सुरू करते हैं, without wasting too much time, हर एक जानकारी के साथ मैं आप लोगों के बीज में लाइब आ चुका हूँ, एक्जाम पैटर्ण से लेके, स कहां कहां रहेगा इग्जामिनेशन पैटर्ण, स्यालरी स्टक्चर्ण क्या है, और स्वैबस, सारी चीज़ देखेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को सुरू सज़र कियां तक देखेगा, मैं अपने वीडियो को हाइड कर रहा हूँ, प्रॉपर एकदम निगाहे बना आई के लिए, तो यहां पर देखेगा कि आपका 23 सितंबर आपका क्रुसिस, मतब यह देखेगा सबसे पहले important point ही कर वीज़ेगा, age and educational qualifications को लेकर के यह है, कि इस date के पहले आपकी degree या थवा diploma या age calculation जो भी होगा, इसी date को लेकर के किया जाएगा, अप्रिकेशन कब से शुर एनाउंस किया जाएगा, थोड़ा सा वेट और वाजवा भी बात है, लेकिन फिर भी ड्याडियो प्रॉपर टाइम देता है, मैं आपको अगेन बता रहा हूँ, payment structure जो आपका senior technical assistant के लिए vacancy आया हुआ, वो 3500 का grade पे है, after the 7th pay commission of government of India, और minimum जो age criteria है, 18 सजे के 28 साल है, लेकि लेकिन आपके age per the category, जैसा भी central government का नियम है, कि 3 साल OBC के लिए और 5 साल SC और SD के लिए वो तो आपको मिलेगा, उसमें तो भाई, देखी, जो सरकार के नियम है, उसमें तो रहेगा रहेगा, नेक्स, अगर हम बात करें यहाँ पे important बात, देखो, मैं इसको इसलिए भी without वी एर का जो इन्हों BSC अथवा, डिप्लोमा किया है, वो इलेजबल नहीं है, तीसा इन्होंने कहा है कि जैसे कि higher qualification like MSC, BE, BTEC, PhD, एक important point है वीटा, मैं आप लोगों से बताना चाहता हूँ, देखो, मैं इसमें कुछ यह नहीं कहूंगा कि क्यों नहीं लेजबल है, यह देखो, इसमें को like जरूर करना, आप लोगों के लिए महनत करते रहते हैं, तो देखें, यहाँ पर agriculture में आपकी 10 vacancy है, जो की BSC होना चाहिए आपका, और उसके बाद आपको automobile engineering में आपका diploma in automobile engineering या mechanical से होना चाहिए, इसमें total आपकी 15 vacancy है, डिप्लोमा आपका होना चाहिए इसमें, civil engineering की बहुत अच्छी vacancy है, यहाँ पर diploma in civil engineering from the recognized university, 25 vacancy है, और computer science की भाई देखें, गजब की vacancy है, CS की vacancy, डिप्लोमा अगर आपने कर रहा है, CS से 167 vacancy है, फिर उसके बाद electrical and electronics की vacancy अगर देखा जाते हैं, 17 vacancy यहाँ पर देखने को मिल रहा है, तो देखें, यह दिप्लोम electronics and installation की 31 vacancy है, pure electronics की vacancy 192 है, installation की vacancy 17 है, देख रहा है आप लोग, library science की 23 vacancy, mathematics की यहाँ पर vacancy 13 है, लेकिन इसको जड़ा मार्क करिएगा सब लोग, इसको मार्क करिएगा यह ब्रांच को हमेशा अंदेखा किया गया है, Central Government के द्वारा, लेकिन यहाँ पर DRDO ने इस ब्रांच को खुष कर दिया, थोड़ा सा मैं जूमीन कर देता हूं, mechanical engineering, याद रखेगा mechanical in, diploma in mechanical engineering और mechanical engineering, production, automobile, refrigeration and air conditioning, maintenance, मतब mechanical से रेलेटेड यह सारे ब्रांच इस पोस्ट के लिए eligible है, आपको याद रखेगा, हाना, metallurgy में आपकी देखे कि किस vacancy है, तो और दूसरी बात मैं आपको ब automobile के लिए है, तो ये भी notifications में देख सकते हैं कि automobile 10th आपका होना चाहिए, उसके बाद ITI का certificate नहीं, automobile trades होना चाहिए, book binder का भी है, carpenter का भी है, उसके बाद electrician में देखेगा 10th और आपका electrician से ITI trade आपका होना चाहिए, electronics में वही सेम चीज़ है, feeder में आपका 10th और ITI का trade होना फिर grinder में भी वही 10th और आपका ITI certificate होना चाहिए, grinding से, और तरम साब posting देखो, different DRDO के locations में पोस्टिंग होगी, और बाकी तो यहां पे applications भी 100 भी है, यह examination center है, यहां यहां examination का center आपका across India रहेगा, ठीक है, और बाकी तो paper आपका देखे, CBT 1 होगा, जो proper तरीके से screening purpose से होगा, यह इसका आपको syllabus होगा, यह आपको पूरा-कपूरा syllabus और examinations pattern है, बाकी detailed syllabus को लेकर कि मैं live event करूंगा, 12 बजे परसान मत होईएगा, नमबर आप questions आप लोगों को यह रहेगा, यह रहेगा, ठीक है, और वाकी CBT waste paper होगा, test specific मतब subject rated होगा, 100 questions होगा, 100 marks का होगा, 90 minute का होगा, और बाकी तो screening criteria आपको भी पता है, CBT 1 में जैसे भी होगा, minimum 60-40% आपको लाना पड़ेगा, 1 to 8 की ratio में tier 2 में बुलाया जाएगा, फिर tier 2 का आपका specific subject का एक test होगा, और the provisional selected will be based on the order merit obtained in tier 2, जो भी provisional selection criteria होगा, वो आपका basically tier 2 होगा, tier 1 आपका एक प्रकार से screening purpose है, tier 2 में अगर minimum देखो कम से कम 40% उन्होंने रखा है, unreserved category के लिए और SC और SD के लिए, ये complete जानकारी थी, ये देखिए, technician वादा examinations pattern है, तो I think हमने बहुत सारे information साप लोगों को convey किया, syllabus की video separate करेंगे, syllabus की video आपको separate करेंगे, don't worry guys, we are with you, and बाकी तो I think हमने सब कुछ कवर कर दिया, तो अब इसमें बहुत सारे FAQ sessions होगा, तो syllabus का जब वीडियो करेंगे, तो आप लोग लाइब आकर कि या वीडियो की नीचे maximum comment जिस points का आएगा, उसको आप लोग बताईएगा, अब मैं आपको एक बाद पताना चाहता हूँ, अगर mechanical engineering आपकी branch है, अगर आप preparations की journey को शुर मतब चो की अड़ा देखो हमें ऐसा मैं बोलता हूँ, affordable education के लिए जाना जाता है, quality education के लिए जाना जाता है, तो mechanical engineering का महापक, या civil के लोग civil का महापक, electrical के लोग electrical का महापक, इस examination से संबदित हर एक examiner, हर एक live class है, test series है, video course है, live batches भी अगर आता है, अगर आप लोगों की demand आएगी, तो हम उसको add करतेंगे, इसमें, तो बस इतना ही छोटी सी बात है, तो सारे महापक के लिंक, वीडियो की नीचे description में पड़े हुए है, code यूज कर सकते हैं, बटा, Y201, you will get maximum discount आपको यहाँ पे मिल जाएगा, 78% का, और सारी classes का access भी मिल जाएगा, चाहे mechanical ब्रां को को help करते हैं, thank you, बबै एक छोटा सा like जरूर करिएगा, चैनल को subscribe करिएगा, चोकि इससे हमें motivations मिलता है, और आप लोगों के लिए ultimately हम लोग काम करते हैं, तो हम लोग चाहते हैं कि थोड़ा सा आप लोग भी हमें support करें, है ना, notifications आपका आया, हम आपको जो भी informations और share कर उर रयान, कि अत्त करते हैं, झापक लोगो, जापका जर चाहते हमेंज़ा।